वेलकम डियर स्टूडेंट्स आइए हम आज के वर्कशीट को करते हैं। ये वर्कशीट नंबर 80 है class 9th के लिए। हमारा पहला क्वेश्चन जो है उसको देखिए। एक मंदिर है जिसमें खंभे हैं लगे हुए, जिनके आधार की त्रिज्या जो है वो 20 सेंटीमीटर है और उनकी ऊंचाई दी हुई है आपको। ऊंचाई जो है वो दी हुई है 10 मीटर। तो जब कभी भी ऐसा हो यूनिट का तो उसमें जो छोटा यूनिट होता है उसको बड़े में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो रेडियस जो है ट्वेंटी सेंटीमीटर है, उसको हमने हंड्रेड से डिवाइड करके मीटर में बदल लिया। यहाँ पे कुछ सूत्र दिए हुए हैं, ये सूत्र आपको पहले ही पता है। और ऐसे कितने खंबे यहाँ दिए हुए हैं, यहाँ पे 14 खंबे हैं, तो सबका आयतन मैंने निकाल दिया है। तो आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच, चौदह खंबे हैं तो उसको 14 से मल्टीप्लाई कर दिया और 7 से 14 कट जाता है दो बार में, और उसको सारा को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा 17.6 मीटर क्यूब, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी है। क्वेश्चन नंबर टू को देख लीजिए। लकड़ी का एक पाइप है जिसका आंतरिक व्यास 24 है। आंतरिक व्यास 24 है, यहाँ आप देख रहे हैं इंटरनल डायमीटर जो है वो 24 है। ये वाला इंटरनल डायमीटर जो है वो आपका 24 दे रखा है, डी ए डी 24 है। यानी अगर अंदरूनी त्रिज्या की बात करें तो वो कितना हो जाएगा, उसका आधा 12। और उसमें कुछ थिकनेस भी है, तो बाहर वाला जो व्यास है इसका, ये देखिए मैंने कैपिटल डी से मार्क कर रखा है, वो 28 है, यानी बाहर की त्रिज्या 14 हो जाएगी और एच जो है इसका 35 दे रखा है। और ऐसे केस में आयतन जो होता है वो क्या होता है, pi capital R square minus small R square into H. H में का वैल्यू 35, ये 7 से 35 कट गया पांच बार में, और 14 का स्क्वायर माइनस 12 का स्क्वायर जो है वो 52 हो जाता है। तो ये 22 और ये वाला 5 110, और इसको 52 से मल्टीप्लाई कर लिया और ये मल्टीप्लाई होकर के कितना आ गया 5720 सेंटीमीटर क्यूब। अब हमें इसका वज, वजन पूछ रहा है, द्रव्यमान पूछ रहा है, तो हमने क्या करेंगे, आयतन को डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देना है। आयतन को घनत्व से मल्टीप्लाई कर दिया और आयतन को घनत्व से मल्टीप्लाई करके और उसको हमने थाउजेंड से डिवाइड कर रखा है ताकि वो केजी में कन्वर्ट हो जाए। तो ये जब आप करेंगे तो कितना आ जाएगा 3.432 केजी, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए में गिवन है। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री जो है उसको करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है कि बेलन का वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले मैं बता दे रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का आपको रेशियो दे रखा है वन इस टू टू। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर कैपिटल मतलब ब्रैकेट में एच प्लस आर, और ये ratio one is to two है। ये two pi r two pi r cancel हो गया, ये वाला पार्ट कैंसिल है, ये वाला पार्ट कैंसिल है, तो ऊपर में एच नीचे में h plus r equals one by two cross कर लीजिए तो two h equals h plus r, यानी एच क्या हो जाएगा रेडियस के बराबर। आ, ये एच इधर जाएगा तो टू एच माइनस एच बराबर आर, यानी एच बराबर रेडियस। ये एक इक्वेशन नंबर वन बन गया। अब कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो है उसका आपको वैल्यू दे रखा है 616। कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है two pi r h plus r. अब एच जो है वो किसके बराबर है, आर के बराबर, तो जहां एच है वहां भी हमने आर लिख दिया। टू तो टू ही रह गया, पाई जो है उसकी value twenty two by seven होती है, ये वाला आर तो यहाँ आ गया, और ये एच जो है वो किसके बराबर है, आर के बराबर, तो वहां भी आर लिख दिया, तो आर प्लस आर क्या हो गया टू आर। अब इसको दो गुना दो बाईस, बाईस गुना दो, दो गुना बाईस चवालीस, चवालीस गुना दो एट्टी एट, नीचे seven, r into r, r square equal six hundred sixteen, eighty eight r square बराबर सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन, और यहाँ ये नीचे सेवन है तो ये इस तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो रेडियस का स्क्वायर फोर्टी नाइन, यानी रेडियस जो है आपका कितना आ जाएगा, रेडियस आपका सेवन आ जाएगा, रेडियस सेवन आ जाएगा। रेडियस सेवन है लेकिन हाइट भी तो रेडियस के बराबर है, तो हाइट भी सेवन हो गया। अब आयतन निकालना है, बहुत आसान है, pi r square into h, तो सेवन इंटू सेवन और एच कितना है सेवन, इससे एक कट गया और उसको मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ गया one zero seven eight centimetre cube. अब देख लेते हैं क्वेश्चन पेपर में कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन पेपर को मैं नीचे ले आता हूँ, हम्म, और ये रहा आपका क्वेश्चन पेपर आ गया, और इसमें आ, आपका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, हमारा कितना आया है one zero seven eight, one zero seven eight जो है वो ऑप्शन नंबर सी है। अब बोलता है कि एक कागज का पेपर है, आप भी पेपर फोल्ड, फोल्ड करके आप सिलेंडर बनाते होंगे, जो उस पेपर का एरिया होता है वही उस सिलेंडर का कर्व surface area हो जाता है।
तो यहाँ उसमें क्या दे रखा है कि उसकी लंबाई दे रखी है 44 और चौड़ाई दे रखी है 20। ये लंबाई जो होगा ये इस आधार की परिधि हो जाएगी और आधार की परिधि क्या होगी? टू पाई आर, क्योंकि आधार में एक वृत्त है। तो two pi r equals forty four, यानी रेडियस जो है वो सेवन सेंटीमीटर निकल गया। ये सेवन यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये two into twenty two forty four, ये नीचे आ जाएगा फोर्टी फोर से, ये फोर्टी फोर कट गया, यानी रेडियस कितना बच गया? सेवन सेंटीमीटर। और ये बी जो है यही इसका हाइट बन जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो फॉर्मूले में डाल लीजिए तो वॉल्यूम आ गया कितना? Three zero eight zero centimetre. तो थ्री जीरो एट जीरो जो है वो ऑप्शन नंबर डी है। तो क्वेश्चन फोर भी बन गया। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या पूछता है कि हाइट दिया हुआ है, एक का हाइट वन है, दूसरे का हाइट टू है रेशियो में, और बोलता है रेडियस का रेशियो क्या होगा, और आयतन दोनों का सेम है। तो पाई आर वन का स्क्वायर इंटू एच वन, फिर पाई are to का स्क्वायर इंटू एच टू, ये आपको देख लीजिए अच्छे से। हम्म। पाई पाई को हमने उड़ा दिया, क्या हो गया? आर वन का स्क्वायर इंटू एच वन और यहाँ are to का square into H two, H two कितना है? दो। अब ये आर स्क्वायर जो है इसको नीचे ले आए तो क्या हो गया? आर वन का square divided by R two का square equals two by one. अब स्क्वायर हटाना है तो इधर अंडर रूट लग जाएगा, यानी R one by R two बराबर रूट, मतलब ये टू बाय वन का अंडर रूट। तो रेडियस का रेशियो क्या आ गया? Root two is to one. ये हो गया आपका रेडियस का रेशियो। यहाँ तो ऑप्शन वाला क्वेश्चन नहीं है, ऐसे बना करके लिख देंगे कि R one is to R two equals root two is to one. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव था। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या कहा कह रहा है, क्या मांग रहा है, देखते हैं हम लोग क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो भी बहुत ही बहुत ही अच्छा क्वेश्चन इन्होंने सेट किया है। देखते हैं, पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं फिर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है कि एक बेलन जो है उसका लम ऊंचाई 10.5 है। मैं यहाँ पर फिगर ड्रॉ कर रहा हूं, फिर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो हाइट जो है वो आपको 10.5 दे रखा है, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हाइट 10.5 है, चलिए बड़ी अच्छी बात है। अब बेलन का ऊपर जो होता है वहां एक वृत्त होता है, नीचे भी एक वृत्त होता है। इसका एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, ये नीचे वाले का भी एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. तो कह क्या रहा है, कह रहा है कि इन दोनों एरिया को ऐड करो, यानी pi r square plus pi r square, इसको ऐड करो और इसका तीन गुना ले लो। क्वेश्चन में यही कह रहा है, कह रहा है कि इन दोनों वृत्ताकार सतहों के क्षेत्रफलों का योग का तीन गुना, इन दोनों को ऐड करो, इसका ऊपर का एरिया और नीचे का एरिया और उसका तीन गुना, और ये बराबर होगा किसके, तो ये बराबर होगा जो इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल है। इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा इस बेलन का? टू पाई आर एच। उसके कितने गुने के? उसके दो गुने के। ये कंडीशन दे रखा है और हाइट दे रखा है। अब बोलता है कि आयतन निकाल करके दो। तो ये इन्होंने क्वेश्चन में डाला है। चलिए अब सॉल्व करते हैं। डायग्राम समझ में आ गया, जो फॉर्मूला यूज हुआ है वो समझ में आ गया। अब चलिए करते हैं कैलकुलेशन, देखते हैं कि कैसे होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो प्रश्न से क्या कह रहा है कि ऊपर का क्षेत्रफल नीचे का क्षेत्रफल उसका तीन गुना और इसके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का दो गुना के बराबर है। तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या है? टू पाई आर एच, उसका दो गुना, तो दो गुना दो चार, फोर पाई आर एच, और ये दोनों ऐड करके हो गया टू पाई आर स्क्वायर, उसको तीन से गुना करेंगे तो सिक्स पाई आर स्क्वायर. अब देखो आराम से मैं समझा रहा हूं, यहां है सिक्स पाई आर स्क्वायर और यहां है फोर पाई आर एच। आपके मन में आराम से आएगा फीलिंग कि सर ये पाई इधर भी है और ये पाई इधर भी है, उड़ा दीजिए ना। और ये एक आर यहां पर है, यहां पर दो आर है, इस इससे इसको उड़ा दीजिए तो यहां पे क्या बचेगा, सिक्स आर बराबर फोर एच, यानी ये वाला एच आर जो है वो क्या हो जाएगा, four H divided by six. वही मैंने किया है। फोर एच कितना है, ten point five divided by six, तो चार को साढ़े दस से गुना करोगे तो फोर्टी टू, और फोर्टी टू को सिक्स से डिवाइड करोगे तो रेडियस आपका सेवन आ जाएगा। अब रेडियस सेवन आ गया, हाइट दिया हुआ है टेन पॉइंट फाइव, आप आराम से वॉल्यूम नहीं निकाल लोगे। आप बोलोगे हाँ सर जरूर, क्यों नहीं, वॉल्यूम का फॉर्मूला हमको पता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, pi twenty two by seven, radius जो है सेवन इंटू सेवन और हाइट है टेन पॉइंट फाइव, और ये सारा मल्टीप्लाई डिवाइड करके कितना आ जाएगा, one six one seven C M cube. अब आइए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। क्वेश्चन को मैं पहले ट्रैक कर लेता हूं कि क्वेश्चन आपके सामने रहे। अब देखो क्या होता है कि कुएं में कोई बच्चा या कोई जानवर ना गिर जाए ना, तो कुएं के चारों ओर एक हाइट सा बनाते हैं जिसको जगत कहते हैं हिंदी में। तो कुआं जो है उसका डायमीटर दिया हुआ है 14 मीटर, यानी रेडियस सात हो जाएगा, और उसका हाइट है आठ मीटर। अब इस कुआं से मिट्टी निकाला और उसको कुएं के चारों ओर, यहाँ आप देख रहे हैं ना डार्क किया है मैंने, उस डार्क वाले पार्ट में फैलाया, इसके चारों ओर फैला करके उसको ऊंचा बनाया। तो बोलता है कि ये जो बनेगा ऐसे अंदर वाला और ये बाहर वाला, इसके बीच में मिट्टी भरेगा। तो बोलता है कि ये मिट्टी भर करके कितना हाइट तक जाएगा, वो हाइट आपको निकालना है, वो हाइट आपको निकालना है।
तो बेसिकली क्या होगा, इस आयतन को इसके क्षेत्रफल के गैप से अगर आप डिवाइड कर दोगे, ये जो क्षेत्रफल है उसे डिवाइड कर दोगे तो ये वाला हाइट आ जाएगा। वही मैंने किया है, चबूतरे की ऊंचाई बराबर पाई आर स्क्वायर एच इसका आयतन और divided by pi r square minus r square. तो पाई पाई कैंसिल हो गया, ये छोटा आर आपको दिया हुआ है सेवन इंटू सेवन, और ये बड़ा आर क्या हो जाएगा, ये रेडियस सात है और ये इक्कीस फैलाया गया है, तो जो बड़ा आर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये सात प्लस इक्कीस अट्ठाईस, तो अट्ठाईस का स्क्वायर माइनस सेवन का स्क्वायर सात सौ पैंतीस होता है, उसको डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, zero point five three three metre. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन भी बन गया। अब हम लोग करेंगे question number eight. Question number eight को करते हैं, चलिए पहले क्वेश्चन नंबर एट को पढ़ लेते हैं, यहीं पर क्या है क्वेश्चन हमें समझ में आ जाएगा, फिर हम इसको प्रोसीड करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट भी जो है बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन इन्होंने चूज किया है। अभी इस वाले वर्कशीट में मैं देख रहा हूँ सारे एग्जाम, फाइनल एग्जाम अब आ रहे हैं ना आप लोगों के, अब तो स्कूल भी खुलने वाले हैं, उससे बेस्ट सारे क्वेश्चन वो इन्होंने चूज कर करके डाले हैं, बहुत मेहनत किया है वर्कशीट बनाने में। चलिए देखते हैं क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट में कहता है कि एक 14 सेंटीमीटर लंबी एक ट्यूब है जिसका आंतरिक तथा बाहरी सतहों के क्षेत्रफल का अंतर 88 है और इस ट्यूब का आयतन जो है वो 136 घन मीटर है, सेंटीमीटर क्यूब है। तो बोलता है आंतरिक और बाहरी त्रिज्या क्या होगी वो आपको बताना है। तो बेसिकली हम एक ट्यूब बना ले रहे हैं, ये देखिए हमने ट्यूब बना लिया जो 14 सेंटीमीटर है। अंदर की त्रिज्या हमने छोटी आर मानी है और बाहर की जो त्रिज्या है उसको हमने कैपिटल आर मानी है। अब क्या बोलता है कि अंदर का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और बाहर का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का अंतर आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 88। तो अंदर का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, टू पाई आर एच, और बाहर वाला क्या होगा, two pi capital R H, और इसका डिफरेंस कितना है, 88। और, और ये आयतन जो है वो दिया हुआ है 176, और हमको बोलता है कि इसमें और इसमें इसका वैल्यू निकालो। तो सीधा सीधा कैलकुलेट करते हैं। ये ऊपर वाला जो चीज है इसमें से क्या कर लेते हैं, ये वाला टू, ये वाला पाई और ये वाला एच निकाल लेते हैं। यहाँ भी ये टू, ये वाला पाई और ये वाला एच निकाल लेते हैं कॉमन। तो यहाँ पे क्या बचेगा, ये वाला आर बचेगा और ये वाला आर बचेगा, वो अंदर में रह गया, इक्वल्स एटी एट।
एच का वैल्यू तो दिया हुआ है ना फोर्टीन, डाल लो। Two into twenty two by seven, H दे रखा है फोर्टीन, सेवन से फोर्टीन को कटा दो तो दो बार में कटेगा। दो गुना बाईस, चौवालीस गुना दो eighty eight, R minus R equals eighty eight. ये एटी एट से इसको डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, आर माइनस आर जो है आपका वन आ गया। ओके, फिर जो फॉर्मूले का दूसरा पहलू है क्या, pi r square minus r square into h equals one seventy six, वो लिखो। तो पाई तो ट्वेंटी टू बाई सेवन हो गया, आर जो है वो एच जो है वो फोर्टीन हो गया, और ये r square minus r square, आपने आइडेंटिटी पढ़ी है ना, a square minus b square क्या होता है, a plus b into a minus b. तो यहाँ पर ए बी के जगह में तो क्या है आर और आर, तो मैंने लिख दिया r plus r, r minus r. अब इसकी वैल्यू तो आपने पहले निकाल रखा है वन, वो आप डाल दो, और ये क्या हो जाएगा वो twenty two into two forty four, और यहाँ ये r plus r equals one seventy six. अब क्या होगा, आर प्लस आर बराबर क्या हो जाएगा, वन सेवेंटी सिक्स को फोर्टी फोर से डिवाइड कर दो तो कितना आ गया डिवाइड होकर के फोर, यानी आर प्लस आर फोर आ गया। अब आर माइनस आर जो है वो है वन, आर प्लस आर जो है वो फोर है, इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर दिया तो ये माइनस आर प्लस आर खत्म, दो कैपिटल आर मिलकर के पांच यानी कैपिटल आर ढाई, यानी बाहरी त्रिज्या जो हो गई वो ढाई सेंटीमीटर, और अंदर की त्रिज्या जो है वो हमने इक्वेशन टू में डाल करके यहाँ पे वैल्यू निकाल लिया, अंदर की त्रिज्या कितनी होगी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब question number nine, question number nine क्या है कि एक पाइप है और जिसका डायमीटर है दो सेंटीमीटर, यानी रेडियस है एक सेंटीमीटर हो गया। अब इस पाइप में पानी बह रहा है कितना, छह मीटर पर सेकंड के रफ्तार से, छह मीटर पर सेकंड के रफ्तार से यानी एक सेकंड में छह सौ सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, और उसमें तीस मिनट तक पानी बहता है। कितना, तीस मिनट तक। तीस मिनट को भी सेकंड में बदल लिया तो कितना हो गया अठारह सौ सेकंड। अब हम ये मानते हैं कि इस पाइप की जो लंबाई है, ये देखिए जिसको मैं ब्लू से अंडरलाइन कर रहा हूं, वो क्या है, दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय। चाल यहां है, समय यहां है, इन दोनों को गुना कर लिया, छह सौ इंटू अठारह सौ, ये हो गया इसकी लंबाई। अब इस पाइप में एक ही बार पानी भर लो, ऐसा एज्यूम करते हैं, और उसको इसमें पलट दो बड़े वाले टंकी में, और देखना है कि ये टंकी जो है जिसका रेडियस जो है वो साठ है, बोलता है उसमें कितना ऊंचाई तक पानी जाएगा। तो बेसिकली इस वाले पाइप में जो पानी का आयतन होगा वही इस टंकी में पानी के आयतन के बराबर होगा। तो इस पाइप का आयतन क्या होगा, पाई छोटा आर स्क्वायर इंटू एच, और इस टंकी का आयतन जो होगा वो क्या होगा, पाई, इसका मैंने सब कुछ कैपिटल में रखा है, pi capital R square into H. हमको ये वाला एच निकालना है तो क्या होगा, इस पूरे चीज को इस दोनों से डिवाइड करेंगे, पाई पाई कैंसिल हो गया, छोटा आर जो है रेडियस वो वन इंटू वन है, और आर स्क्वायर तो आपको पता है कितना, आ, ये एच जो है वो कितना है आपको सिक्स हंड्रेड इंटू एटीन हंड्रेड और नीचे सिक्सटी इंटू सिक्सटी, तो कितना हो गया थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर, यानी इसमें तीन सौ सेंटीमीटर पानी भराएगा। तीन सौ सेंटीमीटर यानी तीन मीटर, तो तीन मीटर हो गया इसका आंसर। अब question number ten, question number ten भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन इन्होंने लिया है। इन्होंने क्या क्या रखा है कि एक सिलेंडर है जिसका रेडियस, जिसका रेडियस जो है और उसका हाइट वो ऐड करके थर्टी सेवन है। हमें ये नहीं पता कि रेडियस कितना है, हमें ये भी नहीं पता कि हाइट कितना है, लेकिन ये पता है कि रेडियस और हाइट मिलकर के थर्टी सेवन है और कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो है वो सोलह सौ अट्ठाईस है। कुल पृष्ठ क्षेत्रफल यानी two pi R H plus R, इसकी वैल्यू हमें पता है, तो ये चीज पता है, और आर प्लस एच कितना होगा वो पता है। रुकिए मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर एक पिक्चर हो जाएगा, आपको लगेगा कि क्या बता रहा है। तो क्वेश्चन को थोड़ा सा देख लीजिए आप, ओके। चलिए क्वेश्चन अब आपके सामने आ गया, क्वेश्चन को आप देख लीजिए एक बार। क्वेश्चन ये रहा, क्या बोल रहा है कि एक बेलन है जिसके आधार की त्रिज्या और ऊंचाई का योग 37 है और इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल जो है वो इतना है, इसका आयतन कितना होगा वो आपको बताना है। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन भी दिखा दिया मैंने। तो क्या हो गया, two twenty two by seven, radius क्या है वो पता नहीं है, एच प्लस आर हमें पता है कि वो उसकी वैल्यू कितनी है थर्टी सेवन, और ये कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो है सोलह सौ अट्ठाईस ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ये आर यहाँ पर ये सेवन जो है डिवाइड में इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो गया, ये two into twenty two forty four, ये H plus R thirty seven, ये बीच में आर रह गया। अब ये आर की वैल्यू क्या होगी, इस पूरे को इन दोनों से डिवाइड करेंगे तो रेडियस की वैल्यू आ गई सात। अब क्वेश्चन में क्या कहता है कि H plus R thirty seven है, रेडियस आपको सात पता चल गया, यानी हाइट कितना पता चल गया थर्टी, हाइट थर्टी पता चल गया। अब वॉल्यूम निकाल लो, वॉल्यूम तो आपको पता है ना, फॉर्मूला क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, आपने कर लिया, आ गया four six two zero metre cube. अब आइए हम लास्ट क्वेश्चन अपना कर लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो है question number eleven, question number eleven में क्या है कि ये एक पाइप है और उस पाइप से पानी आ रहा है, उस पाइप में पानी आ रहा है और वो पानी जो आ रहा है आपका, तो उस पानी का वेग दिया हुआ है दो मीटर पर सेकेंड। पानी का वेग कितना दिया हुआ है? दो मीटर पर सेकेंड। दो मीटर पर सेकेंड। और इस पाइप का डायमीटर है 3.5 सेंटीमीटर तो रेडियस निकाल लिया 3.5 बाई टू। और इसको मीटर में बदल लिया तो नीचे 100 डाल दिया तो रेडियस कितना आ गया? 3.5 बाई 200 मीटर। अब हम क्या मानते हैं, ऐसा कोई भी क्वेश्चन रहेगा ना तो उसमें हम ये मानते हैं कि जो जिस पाइप से पानी आ रहा है ना वो इतना लंबा है कि उसमें एक ही बार पानी भरो और उसमें पलट दो, ये भर जाएगा। आपको वही निकालना भी है कि कितने देर में भरेगा। तो वेग दिया हुआ है, ये दूरी निकाल लो, समय आ जाएगा निकल करके। तो क्या हो जाएगा, इस वाले पाइप में पानी का आयतन बराबर इस टंकी में पानी का आयतन, पाई आर स्क्वायर एच बराबर pi capital R square H. आपको ये एच निकालना है, पाई पाई कैंसिल ही हो गया, आर स्क्वायर एच को आर स्क्वायर से डिवाइड कर दो तो ये वाला आर जो है वो कितना है, इसका डायमीटर है 1.4 मीटर, तो रेडियस हो गया 0.7 और ये हाइट है 2.1 मीटर, वो रख दिया 0.7 पॉइंट ज़ीरो पॉइंट सेवन, हाइट रख दिया 2.1 और इसका रेडियस क्या है 3.5 बाई दो सौ, थ्री पॉइंट फाइव बाई दो सौ। अब ये 200 200 जो नीचे में है इसको ऊपर ले आए और इसको कटा पिटा दिया, 0.7 से ये कट जाता है फाइव बार में, ये भी कट जाता है फाइव बार में, पाँच से कट जाता है चालीस बार में, पाँच से कट जाता है चालीस बार में, चालीस गुना चालीस सोलह सौ, सोलह सौ को टू पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आ जाता है three three six zero metre. अब स्पीड दिया हुआ है दो मीटर प्रति सेकेंड, तो टाइम कितना हो गया three three six zero by two यानी सोलह सौ अस्सी सेकेंड, सोलह सौ अस्सी सेकेंड यानी दो सौ अस्सी मिनट, दो सौ अस्सी मिनट यानी चार घंटा और चालीस मिनट, चार घंटा चालीस मिनट में ये भर जाएगा। ओके, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका ताकि आप आराम से लिख सकें। क्वेश्चन नंबर इलेवन का ले लीजिए, क्वेश्चन नंबर टेन का ले लीजिए। अभी के जो वर्कशीट आ रहे हैं उसको मिस नहीं करना चाहिए, यही एग्जाम में पूछेंगे। और बाकी सारे क्वेश्चंस का भी ले लीजिए, एट का ले लीजिए, सेवन वाला तो छोटा सा एक क्वेश्चन है, सेवन उसको बहुत छोटे में मैंने बना दिया है। और सिक्स का ले लीजिए, क्वेश्चन नंबर फाइव का ले लीजिए स्क्रीनशॉट, फोर का भी ले लीजिए।
सेवन का ले लीजिए, सिक्स का ले लीजिए, फाइव का ले लीजिए, फोर का ले लीजिए, यहाँ थ्री का भी आप ले सकते हैं, टू का भी ले लीजिए और वन का भी ले लीजिए। मेरे साथ बने रहने के लिए थैंक यू. बहुत जल्दी ही जो 81 और 82 वर्कशीट है वो भी अपलोड होंगे। धन्यवाद।